भला किसी का कर ना सको तो बुरा किसी का मत करना, भला किसी का कर ना सको तो बुरा किसी का मत करना। कोरोना रोक नहीं सकते तो फैलाया भी मत करना, कोरोना रोक ना सकते तो फिर फैलाया भी मत करना। हेलो गाइस, मैं प्रदीप नागर आप सभी का welcome करता हूं हमारे YouTube channel bio मंत्र में। और आज के इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम बात करने वाले हैं कोविड-19 MCQ की मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। आज इस लेक्चर के अंदर हम बात करने वाले हैं जो कि आपको एग्जाम के अंदर एज it is जो है देखने को मिल सकते हैं। तो आप जो है वीडियो के अंदर स्टार्टिंग से एंड तक बने रहिएगा ताकि चीजें आपको बारी बारी से समझ में आए। तो गाइस स्टार्ट करते हैं आज की इस लेक्चर को। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फटाफट से मिल जाए। तो स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में आता है कि कोरोना वायरस का प्रकोप चीन के किस प्रांत से शुरू हुआ था। अभी तक आपने सुना होगा कि जो कोरोना वायरस है ये आपके चीन के एक सिटी है वुहान शहर से फैला हुआ है, ठीक है। लेकिन यहाँ से पूछा गया है आपके पास में कि प्रांत कौन सा है, तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे हमारा आंसर होगा हुबेई। हुबेई प्रांत से, चीन के हुबेई प्रांत से जो है इस कोरोना वायरस की शुरुआत हुई है। अगर सिटी पूछा जाए आपके तो वुहान सिटी से, ठीक है। सिटी का अगर नाम आए तो वुहान सिटी से और प्रांत का नाम आए तो हुबेई प्रांत। आगे बात करते हैं नोवेल कोरोना वायरस के लक्षण क्या क्या है। अब देखिए यहां से आपको जो है चार ऑप्शन मिलते हैं, ठीक है। ज्यादातर जो है आपको लास्ट ऑप्शन जो होगा वो उपरोक्त तो सभी मिलेगा। तो अलग अलग तरीके से जो है आपको लक्षण यहाँ देखने को मिलेंगे। तो देखिए यहाँ से देखते हैं, सबसे पहले सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार और उसके बाद में आपके जो है फेफड़ों में दर्द, फेफड़ों में दर्द। मतलब यहां से कहना चाहूं मैं आपसे एक वर्ड के अंदर, एक सेंटेंस के अंदर, तो रेस्पिरेटरी जो होता है वो पूरा का पूरा संक्रमित होता है इस कोरोना वायरस से। आगे बात करते हैं सार्स वायरस किस देश में फैला था। तो ध्यान दीजिएगा सार्स वायरस जो है ये आपकी किस देश में फैला था, चाइना वायरस, चाइना के अंदर, ठीक है, चाइना के अंदर फैला था। और अगर हम बात करें यहाँ से सार्स वायरस का पूरा नाम क्या है, तो ध्यान दीजिएगा सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। क्या नाम है, severe acute respiratory सिंड्रोम, ये इसका पूरा नाम यहाँ पे हो जाता है। जो कि सार्स जो वायरस है ये आपके जानवरों से मनुष्य के अंदर पहुंचता है, जानवरों से मनुष्य में ये पहुंचता है। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की, और जैसे कि बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे हमें देखने को मिलता है। देखिए महामारी रोग अधिनियम, महामारी रोग अधिनियम का कौन सा खंड राज्य सरकारों और केंद्र शासित प्रदेशों को विशेष उपाय करने के, किसी भी प्रकोप को रोकने के लिए नियम बनाने का अधिकार कौन सी धारा देती है? तो आपको धारा बतानी है, धारा कौन सी है? तो धारा नंबर 2। आंसर क्या होगा यहाँ पे? धारा नंबर जो 2 है वो आपको उपाय करने के निर्देश देती है या अधिकार देती है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की, और क्वेश्चन नंबर 5 है सार्स वायरस में ए का मतलब क्या होता है? तो देखिए यहाँ से ध्यान से, जो ए है आपका, ये अपन ने अभी थोड़ी देर पहले फुल फॉर्म पढ़ी थी सार्स की, सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। तो यहाँ से ए का मतलब क्या हो जाएगा? एक्यूट। क्या हो जाता है? एक्यूट, जिसका हिंदी में मतलब देखें तो तीव्र होता है। हिंदी में क्या मतलब होता है? तीव्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6 की बात करते हैं कि कोरोना वायरस का संक्रमण कहाँ कहाँ होता है? तो ध्यान दीजिएगा, कोरोना वायरस का संक्रमण जो है आपके नाक के अंदर, नाक साइनस, फेफड़ा, फेफड़ा और आ जाता है आपके पास में गला, ठीक है। या मैं कह सकता हूं यहाँ पर भी एक सेंटेंस के अंदर कि रेस्पिरेटरी जो सिस्टम है वो पूरा का पूरा आपके इससे इन्फेक्ट होता है, संक्रमित होता है। तो बचने का सबसे बेस्ट उपाय है आपके पास में कि घर में रहिए और डिस्टेंस बनाकर अपना काम कीजिए। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की, MERS सबसे पहले किस देश में फैला था? मार्स जो वायरस है, ये 3 प्रकार के वायरस जो है सबसे खतरनाक हमें देखने को मिलता है। वैसे तो हम 7 प्रकार के कोरोना वायरस के टाइप को पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पे देखिए मार्स जो है ये सबसे पहले किस देश में फैला था? तो सऊदी अरेबिया के अंदर। किसमें? सऊदी अरेबिया या सऊदी अरब के अंदर ये फैला था। और मार्स की अगर फुल फॉर्म देखें अपन तो यहां से मार्स की फुल फॉर्म हो जाती है Middle East respiratory syndrome, ये मार्स की फुल फॉर्म होती है। अब यहां से भी एक वर्ड आपको ध्यान रखना है, आपसे पूछा जाता है जिस तरीके से हमने यहाँ पे सार्स वायरस में ए का मतलब होता है, उसी तरीके से यहाँ पे जो वर्ड है अपने पास में ई का मतलब पूछा जाता है। मार्स वायरस के अंदर ए का मतलब क्या होता है, तो ध्यान देना है आपको ईस्ट, ठीक है, ईस्ट होता है ए का मतलब। नेक्स्ट बात करते हैं कि कोरोना वायरस की पहचान सबसे पहले किस देश में हुई थी, तो ध्यान दीजिएगा कि किस दशक में हुई थी, तो 1965 के अंदर ये हुई थी। कब हुई थी? 1965 में। और ये जो खोज की थी ये किसने की थी? टायरेल और बायोनी ने। टायरेल टायरेल और बायोनी ने की थी। और जिसका जो नाम दिया था इन्होंने इस वायरस का, सबसे पहले जो खोज हुई थी 1965 में टायरेल और बायोनी ने की थी, जिसका नाम यहाँ पे B814 दिया था, B814, ठीक है, B814 ये नाम दिया था इसको सबसे पहले। अगर हम बात करें यहाँ से जो मार्स वायरस है ये आपके किस किस में होता है, तो चमगादड़ और ऊंट के अंदर ये जो है संक्रमित करता है मार्स वायरस। दोस्तों हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कोरोना जूनोटिक है, इसका क्या मतलब है? तो इसका मतलब होता है कि जो जानवरों से इंसानों के अंदर या मनुष्य में फैलता है, ठीक है, ऐसा रोग जो जानवरों से इंसानों में फैलता है उसको हम किस नाम से जानते हैं? यहाँ पे जूनोटिक, कोरोना जूनोटिक के नाम से जानते हैं। आगे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 10 की, WHO ने किस तारीख को नोवेल कोरोना को महामारी के रूप में मान्यता दी थी? ठीक है, क्वेश्चन क्या है आपका, WHO ने किस तारीख को नोवेल कोरोना वायरस को महामारी के रूप में मान्यता दी? WHO मतलब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन इसका पूरा नाम होता है। अगर इसके डायरेक्टर जनरल की बात करें तो टेड्रोस एडेनोन इसका नाम है, टेड्रोस एडेनोम, क्या नाम है, टेड्रोस एडेनोम इसका डायरेक्टर जनरल का नाम है, जिसको अपॉइंट किया गया था 1 जुलाई 2017 को। कब अपॉइंट किया गया था? 1 जुलाई 2017 को। और इनका जो कार्यकाल होता है वो 5 साल का होता है। कितने होता है? 5 साल का होता है। आगे बात करें अगर राजस्थान के गवर्नर जनरल की बात करें, गवर्नर जनरल तो कलराज मिश्र है आपके। कौन है? कलराज मिश्र राजस्थान के गवर्नर जनरल हैं WHO के। आगे बात करते हैं कि नोवेल कोरोना वायरस को कब महामारी के रूप में मान्यता दी गई थी, तो 11 मार्च 2020 को। कब? 11 मार्च 2020 को इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की, भारत में कोरोना से पहले पहली मृत्यु किस राज्य में हुई थी? तो भारत के अंदर अगर अपन बात करें तो कर्नाटका के अंदर, कर्नाटका में सबसे पहले कोरोना वायरस से जो है मृत्यु हुई थी। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की, यूएसए में, संयुक्त राज्य अमेरिका में कोरोना वायरस के कारण पहले मृत्यु किस राज्य में हुई? ठीक है, तो हमें बताना है यूएसए के अंदर, तो ध्यान रखिएगा आप वाशिंगटन डीसी के अंदर, वाशिंगटन डीसी में सबसे पहले मृत्यु कोरोना वायरस की हुई थी यूएसए में। ठीक है, आगे बात करते हैं कोरोना वायरस कितने प्रकार के होते हैं। तो कोरोना वायरस ध्यान दीजिएगा यहाँ पे बात पे, आपकी कोरोना वायरस के टोटल 7 प्रकार हैं। कितने प्रकार हैं मेरे भाई? 7 प्रकार हैं। एक एक को बारी बारी से समझने की कोशिश करते हैं। HCoV, ये फर्स्ट टाइप है आपका, जिसका नाम है 229E। क्या नाम है इस कोरोना वायरस का? HCO229E। ठीक है, दूसरा कोरोना वायरस क्या है? HCoV, इसका नाम है आपके NL63, 63। आगे बात करते हैं HCO की, HCO आगे नेक्स्ट जो अपना कोरोना वायरस है ये हो जाएगा OC43, OC43। Next बात करते हैं आपके HKU1, क्या नाम है? HKU1। ये जो है आपके HCO आगे लगेगा इसके अंदर, ठीक है, OV, HKU1 इसका नाम है। HCoV 229E और HCoV NL63 ये दूसरा वाला टाइप है, और HCoV OC43 और HCoV HKU1 इसका पूरा नाम जो है यहाँ पे देखने को मिलता है अपने को। इसके बाद में बात करें आपसे कि एक वायरस है आपके SARS, एक वायरस आता है आपके पास में मार्स, और जो अपना अभी का कोरोना वायरस जो चल रहा है उसका नाम क्या है? SARS-CoV-2। SARS-CoV-2 जो है इस वायरस का अभी तक नाम है। तो देखिए यहाँ से गिन लेते हैं हम कितने टाइप में हमारे पास में कोरोना वायरस के। HCoV मतलब ये तो हो गया 1 और ये 2 और 3 और 4 और 5 6 7, पूरे 7 टाइप का जो है यहाँ पे कोरोना वायरस हमें देखने को मिल जाता है। कोरोना से होने वाली बीमारी का नाम क्या है? तो आपको सबसे पहले ही बताया था मैंने आपको पिछली क्लासेस के अंदर भी कि कोविड-19 के नाम से इसको जाना जाता है, कोविड-19 के नाम से इसको जाना जाता है। अब यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो कोविड-19 है इसमें V का मतलब क्या होता है? तो यहां से CO का मतलब तो हो गया कोरोना, और V का मतलब क्या हो जाता है? वायरस, ठीक है, क्या नाम है? वायरस। और D का मतलब हो जाता है डिजीज, और 19 मतलब 2019 में आया था इसलिए इसका नाम क्या रखा? कोविड-19 रखा। आगे बात करते हैं वैज्ञानिकों ने सबसे पहले कोरोना वायरस को क्या क्या नाम दिया था? तो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था SARS-CoV-2 नाम से जो है इसको सबसे पहले वैज्ञानिकों ने बताया था। तो गाइज आज की इस वीडियो के अंदर हमने यहीं तक विराम देते हैं और फिर मिलेंगे अपन नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।